ज़्यादातर मेरी बहनों की क्वेरीज होती है कि जब हम ऑफिस से या कॉलेज से या बाहर से आते हैं तो हमारी स्किन धूप से इतनी हद तक झुलस चुकी होती है तो देखने का दिल नहीं करता है अपना ही चेहरा। इसलिए प्लीज़ कोई ऐसा रेमेडी हमें शेयर कर दे, बता दें जिससे हम घर में बना सकें, हमारी सन टैनिंग रिमूव हो सके। कुछ ऐसा होम इंग्रेडिएंट के साथ आप बताइए जिससे कि हमारी टैनिंग जो है बिल्कुल अच्छे से हट जाए, हमारे दाग धब्बे दूर हो जाए। और यही टैनिंग जो होती है ना, मैं बताती चलूँ कि पिगमेंटेशन का रूप ले लेती है। अगर आप इस टैनिंग को बढ़ाते जाते हैं, यानी कि जब आप धूप से आते हैं आपकी स्किन पर बहुत सारे दाग धब्बे बन जाते हैं, स्किन डल हो जाती है, बहुत ही स्किन टैन हो जाती है। तो इसलिए आपको ज़रूरी होता है कि एक Tan removal फेस पैक या फेस मास्क का आप यूज़ करें। मैंने आज घर के इंग्रेडिएंट्स से और परफेक्ट जो sun tan removal इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनसे आपके लिए एक बेहतरीन सा फेस मास्क बताया है जिसको आप लगा करके अपनी टैनिंग को दूर कर सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट सिक्योर है, बिल्कुल केमिकल फ्री है और आप इसको ईज़िली घर पे फ्री ऑफ कॉस्ट बना सकते हैं, कोई भी इसको लगा सकता है और बहुत ही ज़्यादा सेफ़ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट टाइम मेरी फैमिली से जुड़ रहे हैं तो kindly subscribe my channel, bell icon को हिट कर दीजिएगा जिससे मेरी आने वाली सारी वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिल जाए। जितना भी ज़िद्दी आपका पिगमेंटेशन हो, जितना भी ज़िद्दी आपका दाग धब्बा हो, sun tan बहुत ज़्यादा हुआ है तो आप टमाटर से उसको रिमूव कर सकते हैं। हमें इस रेमेडी के लिए आधा टमाटर का पल्प के साथ जूस चाहिए होगा। बहुत ही अच्छी अमाउंट में विटामिन सी भी होता है। ये आपकी स्किन के टैनिंग को दूर करता है, धूप से झुलसी हुई काली स्किन की परत को हटाने का काम करता है। आप इस तरह से अच्छे से इसको स्क्वीज़ कर लीजिएगा, अच्छे अच्छे से दबाकर इसका रस पल्प के साथ ले लीजिएगा। आधा टमाटर इनफ होगा। ये आपकी हर तरह के पिगमेंटेशन को दूर करता है, दाग धब्बों को मिटाता है। अब हम इसको एक एम्प्टी बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हमें फेस पैक को तैयार करना है। फिर इसके बाद हमें हनी का यूज़ करना होगा। हनी हमारी स्किन की टैनिंग को दूर करता है, साथ ही हमारी स्किन का डॉक्टर और टॉनिक भी माना जाता है। एक चम्मच हमें छोटा इसमें ऐड करना है हनी का। ये आपकी टैनिंग को तो दूर करता है, कसावट पैदा करता है, आपकी स्किन को टोन करता है और जितने भी आपके ओपन पोर्स हैं उनको ये श्रिंक करता है, जिससे आपकी स्किन काफ़ी खिली हुई लगती है। डर्ट और इम्प्योरिटीज़ को निकाल के बाहर करता है, जिससे आपकी जितनी भी मैल कुचैल है वो बाहर खिंचकर निकल आती है। ये पैक अगर आप यूज़ करते हैं तो आपकी टैनिंग भी दूर होगी और बहुत ज़िद्दी वाली जो आपकी काली परतें हैं वो भी उतरना स्टार्ट हो जाएगा। सन टैन की बात हो रही हो और हमारा ये मेन इंग्रेडिएंट इसमें शामिल ना हो तो फिर हमारी बात ही अधूरी रह जाती है। ये है वो ख़ास इंग्रेडिएंट जो आपके पुरानी से पुरानी ज़िद्दी मैल को हटाता है, sun tan यानी कि धूप से झुलसी हुई स्किन को रिपेयर करता है, डैमेज स्किन को अच्छा करता है, आपकी स्किन को कसावट लगता है। ये जापानीज़ सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, यानी कि चावल का आटा है। इसमें बहुत ही अमाउंट में, अच्छी अमाउंट में होता है वाइटनिंग एजेंट जो आपकी स्किन के मैल को हटाकर आपकी रंगत को साफ करता है, sun tan को दूर करता है।
हम ले लेंगे इसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब ये चावल का आटा। चावल का आटा आपकी हर तरह की टैनिंग को दूर करेगा। अगर आप धूप में बहुत ज़्यादा काम करते हैं तो इस तरह से आप अपना फेस पैक बनाकर तैयार करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। इससे आपकी स्किन बहुत ही अच्छे से उज्जवल होती है, रंगत निखरती है। इसमें अब जो मैं ऐड करने वाली हूँ वो इंग्रेडिएंट आपकी स्किन की टैनिंग को हर तरह से रिमूव कर सकता है और आपकी स्किन को जो कोहनियाँ वगैरह होती हैं, आपका बहुत ज़्यादा डर्टी एरिया है तो वो भी क्लींस कर देगा। मैं बात कर रही हूँ अपने इस लेमन की, लेकिन हमें लेमन कितना यूज़ करना है वो ज़्यादा ध्यान रखने की बात है। बहुत सारे लोगों को लेमन सूट नहीं करता है तो हमें बस थोड़ी सी अमाउंट में इसको यूज़ करना है। लेमन आपको अपनी स्किन पर कभी भी डायरेक्टली यूज़ नहीं करना है। आप देख सकते हैं इतनी अमाउंट में चार से पाँच बूंद ही मुझे लेमन की चाहिए है, इसलिए बस इतनी अमाउंट काफ़ी होगी आपकी सन टैनिंग को दूर करने के लिए। अगर आप ज़्यादा लेमन का यूज़ अपने चेहरे पर करते हैं या फिर डायरेक्टली यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन जो है डैमेज हो सकती है। दाग धब्बे को आपको रिमूव करना है तो लेमन को हमेशा किसी भी चीज़ के साथ मिक्स करके ही लगाएं। चेहरे को कभी भी आप धूप से आकर पानी से ना धोएं, इस बात का आपको ख्याल रखना है। तो लीजिए बनकर बिल्कुल तैयार है आपका सन Tan Removal Treatment. इसको आपको दिन में यूज़ नहीं करना है क्योंकि दिन में काफ़ी जो आपका एटमॉस्फेयर होता है गर्म होता है। फेस पैक ज़्यादातर कोशिश करनी चाहिए हमें कि शाम को लगाना है। तो जी इसको लगाने के लिए फेस को बिल्कुल अच्छे से क्लीन करना है आपको, बिल्कुल कोई भी डर्ट पोल्यूशन नहीं होना चाहिए। और फिर इसकी एक अच्छी सी थिक सी लेयर आपको अपने चेहरे पर अच्छे से लगा लेना है। जैसे ही ये पंद्रह से बीस मिनट हो जाता है तो आपको इसको हल्के हल्के से रगड़ करके उतार देना है। सूखने के बाद आपको ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। जितना ठंडा पानी होगा उसका असर उतना ही ज़्यादा होगा। इसको छुटाने के बाद आप कोई भी प्यारा सा टोनर यूज़ करेंगे और फिर उसके बाद आप मॉइस्चराइज़र का यूज़ करेंगे। फिर आप देखिएगा आपकी स्किन कितना रेडिएंट करती है। इसको आपको हफ्ते में तीन मरतबा यूज़ करना है, ज़रूरी याद से करेंगे तभी आपकी स्किन बहुत ही फ्लॉलेस, ग्लोइंग और वाइटन होगी। बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स पर रिसर्च करने के बाद ये वीडियो मैंने आप तक शेयर की है। अगर वीडियो काम का लगा हो तो ज़रूर से मुझे फॉलो और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो काम का लगा हो तो आप अपने प्यारों में शेयर भी कर दीजिएगा। आप जल्दी से लाइक के बटन पर जल्दी से लाइक प्रेस कर दीजिए। आपके लाइक से मुझे मिलता है मोटिवेशन। नेक्स्ट वीडियो में इसी टाइम आपसे मुलाकात होगी, तब तक मुझे नहीं इजाज़त। Take care, bye bye.